सिर्फ दो या सवा दो मीटर में परफेक्ट ये अंब्रेला प्लाजो बनाने के लिए मेजरमेंट कुछ इस तरह से रहेगा। इसके बाद अंब्रेला प्लाजो के घेरे में लगाने के लिए मैंने पाँच मीटर ये ट्रायंगल लेस ली है। अगर आप ये लगाना नहीं चाहते तो आप इसमें प्लास्टिक थ्रेड से पीको भी कर सकते हैं या सिंपली मशीन से फोल्ड भी कर सकते हैं। इसके बाद देखिए ये मेरे पास दो मीटर रियॉन फैब्रिक है, तो दो मीटर में से थोड़ा सा ही एक्स्ट्रा है। अगर आपके पास पूरा दो मीटर होगा तब भी ये अंब्रेला प्लाजो बिल्कुल इसी तरह से बनेगा। सो गाइज़ यहाँ पर कपड़े को मैं देखिए मैंने डबल फोल्ड करके रख लिया है और इस तरह से डबल फोल्ड करने के बाद इसकी जो लेंथ है वो 45 इंच के राउंड है। कुछ फैब्रिक इसमें तिरछा भी है। तो देखिए मैं आगे आपको बताऊंगी, अगर आपके पास दो मीटर भी है, यानी मेरे पास तो बस थोड़ा सा ही एक्स्ट्रा था दो मीटर में, तो दो मीटर में भी परफेक्ट कैसे बनेगा वो उसके लिए आप ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। एंड ये मेरे फैब्रिक की जो वेट है वो आप यहाँ देख सकते हैं, 46 इंच इसका अरज़ है। इसके बाद अब हमने कपड़े को पहले डबल फोल्ड करके रखा है, अब हमने इसको तिरछा करके फोल्ड कर लेना है। तो ऐसे करके हम कपड़े को ट्रायंगल शेप में फोर फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करते हुए फैब्रिक में कोई भी सिलवट झोल नहीं होना चाहिए और अंदर की लेयर में भी किसी भी तरह की सिलवट नहीं होनी चाहिए। सो इस तरह से कपड़े को अच्छे से बिछा कर रखेंगे। और देखिए ये वाली साइड है ये फोर लेयर है और ये वाली साइड जो है ये बंद वाली साइड है। अब इस वाले कॉर्नर से हम अपनी कमर की मार्किंग करेंगे। तो कमर के लिए हम अपने हिप का फुट पार्ट करेंगे और उसमें टू इंच ऐड करेंगे। तो मैं थर्टी टू इंच हिप के लिए बना रही हूँ, तो थर्टी टू का फुट पार्ट हुआ एट इंच और मैं इसमें दो इंच प्लस करूँगी जो हो गया टेन इंच। अब टेन इंच पर इंच टेप को इस तरह से हम गोल घुमा कर रखेंगे, ये देखिए इस तरह से। सो यहाँ से हल्की सी गोलाई देते हुए मैंने टेन इंच पर मार्क किया है। अब खुली साइड से जो भी लेंथ आएगी हमने इस लेंथ को पीछे तक फॉलो करते हुए पहले हम डॉट डॉट करके मार्किंग कर लेंगे इस तरह से। इसके बाद हम इन सभी मार्क को मिला लेंगे, एक बार चेक भी कर लेंगे। तो यहाँ पर ये हमारा टेन इंच है। अब देखिए खुली वाली साइड है, यहाँ पर हमने सीधा करके इंच टेप रखना है इस तरह से। और यहाँ जितना भी फैब्रिक हमारा तिरछा है, अनइक्वल है, तो इसको सीधा करके मैंने एक मार्क कर दिया है। इसके बाद यहाँ से इसकी लेंथ देख लेंगे तो ये थर्टी टू इंच है। अब थर्टी टू इंच मैं यहाँ पर मार्क कर लूँगी। अभी हमने अपने प्लाजो की लेंथ डिसाइड नहीं की है, तो यहाँ पर हमें जितनी भी लेंथ मिल रही है ऊपर तक उस लेंथ को हमने नीचे फॉलो करते हुए थोड़े थोड़े दूरी पर डॉट डॉट करके मार्किंग कर लेना है। तो ये मार्क हमें बहुत ध्यान से करना है, बिल्कुल जो लंबाई है थर्टी टू इंच वो बराबर आनी चाहिए। अब इन सब मार्क को हमने गोलाई में इस तरह से मिला लेना है। तो ये हमारे प्लाजो का जो घेरा है वो मार्क हो चुका है। सो यहाँ पर जितनी भी चौड़ाई आई है घेरे की वो हमने ले ली है और जो लंबाई है वो मैं आगे बताऊंगी कि बेल्ट को हमने कितना लेंथ में लेना है। तो ये वाला जो फैब्रिक है ये हम बेल्ट के लिए यूज़ करेंगे। अब हमने इसकी कटिंग कर लेनी है। तो पहले हमने ये गोलाई वाला पार्ट कमर की साइड से कट करना है। इसके बाद हम नीचे से घेरा कट कर लेंगे और साइड से जो अनइक्वल फैब्रिक था इसको भी हमने सीधा कट कर लेना है।
सो फ्रेंड्स, उम्मीद करूँगी अब तक आपने इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। तो देखिए यहाँ से हमारा घेरा कट हो चुका है और ये जो बचा हुआ फैब्रिक है इससे ही हमने बेल्ट बनानी है, यानी प्लाजो की जो लेंथ है वो हम इसी से बढ़ाएंगे। तो अभी फ़िलहाल ये हमारा डबल फोल्ड है, इसके बाद अब हमने इसको फोर फोल्ड कर लेना है इस तरह से। सो यहाँ पर हमने उसी के हिसाब से फैब्रिक फोल्ड करना है जितनी लंबी हमें बेल्ट चाहिए। अब बेल्ट को हमने इस तरह से समझ लेना है। ये देखिए इंच टेप हम नीचे इस तरह से रखेंगे और जो हमारी रेडी लेंथ है उसमें हम दो इंच प्लस करके ऊपर बेल्ट की लेंथ को बढ़ा लेंगे। तो ऊपर से दो इंच हमारा इलास्टिक में इस तरह से फोल्ड हो जाएगा और बाकी जितनी भी लेंथ हमें कम लग रही है उतना ही हमने बेल्ट की लेंथ लेनी है और यहाँ पर जो भी हमारी रेडी लेंथ होगी वो प्लाजो की आ जाएगी। तो मैं इस तरह से इसकी लेंथ कट कर लूँगी। ये देखिए ये भी फोर फोल्ड है और ये इसके ऊपर आधा आधा इंच सिलाई में जाएगा। तो अभी फ़िलहाल ये आठ इंच है इस तरह से लंबाई में, आधा इंच ये यहाँ से एक दूसरे के साथ जुड़ जाएगा। उसके बाद हम लगभग डेढ़ इंच का नेफा फोल्ड करेंगे क्योंकि मैं एक, एक सवा इंच चौड़ी इलास्टिक लगा रही हूँ और ये हमारे बेल्ट की लेंथ हो जाएगी। और टोटल जो हमारा प्लाजो रेडी होगा वो थर्टी सेवन इंच पर होगा। तो यहाँ पर ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा है, यानी नीचे से फोल्ड हो जाएगा तो तैयार ये थर्टी सेवन हो जाए हो जाएगा। अब कपड़े को हमने अच्छे से इस तरह से रख लेना है, आधा इंच इसके ऊपर ओवरलैप करते हुए इस तरह से। अब यहाँ से हम अपना वही हिप का foot part plus two inch लेंगे, यानी टेन इंच पर मैंने मार्क किया है। और उसके बाद यहाँ से भी वही रहेगा जो हमने स्टार्टिंग में लिया था। अब इस मार्क को हम सीधा कर देंगे। तो देखिए यहाँ से ये आठ इंच है और इस तरह से ये दस इंच है। और यहाँ से भी हमारा दस इंच ही था जो हमने प्लाजो की कमर कट की थी। डेढ़ इंच पर हमारा नेफा फोल्ड हो जाएगा। इसके बाद हमने इंच टेप रखना है और क्रॉच की लेंथ लेनी है। तो क्रॉच की लेंथ मैं बारह इंच ले रही हूँ, आप अपने हिसाब से थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब क्रॉच की गोलाई देने के लिए मैंने पीछे की तरफ ढाई इंच पर मार्क किया है। अब इन दोनों मार्क को हमने तिरछा करके इस तरह से मिलाना है। अब यहाँ से हमने क्रॉच की गोलाई देनी है इस तरह से। इसके बाद हमने इसकी कटिंग कर लेनी है। सो गाइस, क्रॉच की जो गोलाई है वो ज़्यादा अंदर गहरी नहीं देनी है। तो जैसा वीडियो में दिखाया गया है हम बिल्कुल इसी तरह से क्रॉच की गोलाई लेंगे। इसके बाद देखिए ये हमारा नेफे में फोल्ड हो जाएगा और ये इस तरह से हमारे क्रॉच की परफेक्ट गोलाई आ जाएगी। अब यहाँ बंद वाली साइड में मैं छोटे-छोटे सेंटर के नॉचेस लगा रही हूँ ताकि हम ये बेल्ट अपने प्लाजो की कमर के साथ जॉइंट कर सकें। तो इस तरह से सेंटर से सेंटर मिलाते हुए दोनों पीस हमने एक एक पार्ट में इस तरह से सिल देना है।
तो आधा इंच का दबाव लेते हुए हमने ये सिलाई कर लेनी है और ये हमारी बेल्ट जो है वो कमर के साथ अटैच हो जाएगी। तो लीजिए बेल्ट हमने स्टिच कर ली है। स्टिच करने के बाद मैंने सीधी तरफ भी एक पैर की सिलाई लगा दी है और इसी तरह से हमने दूसरा वाला पार्ट भी अपना रेडी कर लेना है। सो गाइस, दूसरा वाला पार्ट भी मैंने बिल्कुल ऐसे ही बेल्ट लगा ली है। अब हम इन दोनों को क्रॉच को सिलेंगे। तो क्रॉच स्टिच करने के लिए दोनों की राइट साइड जो है वो अंदर की तरफ रखेंगे और रॉन्ग साइड बाहर की तरफ। अब क्रॉच की गोलाई को मिलाते हुए आधा इंच का दबाव लेंगे और यहाँ से हमने दोनों क्रॉच को सिल देना है इस तरह से। तो देखिए दोनों क्रॉच मैंने सिल दिए हैं। अब साइड से पकड़ेंगे तो हमारी ये दोनों लेग अलग अलग हो जाएंगी और ये हमारी जो बेल्ट है ये कुछ इस तरह से आ जाएगी, इस तरह से। अब सबसे पहले हम इनर वाली जो सिलाई है ये वाली, इन दोनों के सिरे को पकड़कर यहाँ पर सिलाई लगा देंगे, यानी अंदर की जो सिलाई लगाकर हम इसको बंद कर देंगे। इसके बाद हम इसमें बेल्ट लगाएंगे। तो बेल्ट लगाने के लिए हम अपनी कमर का मेजरमेंट लेंगे। जितनी भी हमारी कमर की गोलाई है उससे चार इंच कम करके हमने इलास्टिक लेनी है, यानी आ, मेरे मेजरमेंट के हिसाब से कमर की जो गोलाई है वो अट्ठाईस इंच है। तो अट्ठाईस इंच में से चार इंच माइनस करके मैंने चौबीस इंच की इलास्टिक की लेंथ ली है। तो जितनी भी कमर की फिटिंग है बस उससे चार इंच कम लेंथ में हमने इलास्टिक लेनी है। अब देखिए इलास्टिक के दोनों सिरों को यहाँ से अच्छे से सिलाई लगाकर पक्का कर देंगे। इसके बाद मैं नेफा फोल्ड करते हुए हैंड टू हैंड ये इलास्टिक इंसर्ट कर दूंगी। आप चाहें तो पहले नेफा बना लीजिए, बाद में इलास्टिक इंसर्ट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने इलास्टिक लगाने के बाद बीचों बीच भी एक सिलाई लगा दी है। अब हमारी इलास्टिक नेफे में फोल्ड नहीं होगी। और नीचे से जो घेरा था वो भी मैंने क्वार्टर इंच फोल्ड कर लिया है। तो आप देख सकते हैं ये इतना हमारा प्लाजो रेडी हो चुका है। सो इसको नीचे से मैंने क्वार्टर इंच फोल्ड कर लिया है। अब घेरे में हमने ट्रायंगल लेस लगानी है। तो लेस लगाने से पहले हमने घेरा फोल्ड कर लेना है क्वार्टर इंच। इसके बाद लेस को सीधा रखेंगे और घेरे के नीचे दबाते हुए हमने इस किनारे किनारे पर सिलाई लगा लेनी है। तो इस तरह से दोनों घेरे में ही हमने लेस लगाकर इसको कंप्लीट कर लेना है। तो देखिए ये हमारा जो प्लाजो है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है और घेरे में भी मैंने लेस लगा ली है। तो मेरे पास ये सवा दो मीटर के अराउंड फैब्रिक था, जिसमें से मैंने परफेक्ट घेरेदार umbrella प्लाजो बनाया है। अगर आपके पास दो मीटर भी है तो बस आपको क्या करना है, बेल्ट की लेंथ थोड़ी सी बढ़ा लेनी है और आपका umbrella प्लाजो परफेक्टली रेडी हो जाएगा। और उसके जो फ्लेयर हैं वो भी बहुत ही अच्छे आए हैं। अगर आप वीडियो में दिखाए गए तरीके से umbrella प्लाजो की Cutting Stitching करेंगे तो आपका umbrella प्लाजो साइड से कभी नहीं लटकेगा और ना ही आसन के साइड यानी बीच वाली साइड से उठेगा। तो इस तरह से मेरा ये umbrella प्लाजो रेडी हो गया है। एंड इस प्लाजो के साथ मैंने ये ऑर्गेन्जा कुर्ती बनाई है जिसके अंदर हमने अस्तर लगाया है और ये हमारी डिज़ाइनर कुर्ती थी। सो गाइज़ ये मैंने बिगिनर लेवल पर इसकी वीडियो अपने सेकंड चैनल ज़ैदी ट्यूटोरियल पर पोस्ट कर दी है।
कुर्ती की ये वीडियो देखने के बाद आपके अस्तर में कभी भी झोल नहीं आएगा। एंड इस कुर्ती का जो नेक था वो ऑलरेडी बना हुआ था, तो इस वीडियो में मैंने ये भी बताया है कि बने हुए गले में अस्तर कैसे लगाएं। सो गाइस, बहुत ही यूज़फुल वीडियो है, आप इस वीडियो को भी ज़रूर देखें। जो नए लोग हैं वो भी ये वीडियो देखकर अस्तर वाली डिज़ाइनर कुर्ती स्टिच कर सकते हैं। स्पेशली जो इसका नेक है और अस्तर लगाने का तरीका है वो मैंने बहुत ही बिगनर तरीके से बताया है। तो उम्मीद करूँगी आप ये वीडियो ज़रूर देखेंगे। इस वीडियो का जो लिंक है वो मैं अपने first pin comment, description box और आई बटन पे लगा दूँगी। और अगर आप यहाँ वीडियो देखते देखते आ गए हैं तो आपको एंड स्क्रीन पर भी इस कुर्ती की वीडियो मिल जाएगी। तो चलिए यहाँ आकर वीडियो कंप्लीट होती है। उम्मीद करती हूँ अब तक आपने इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching this video.